जय हिंद दोस्तों, आपको पता है डेमोक्रेसी में होने का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है? डेमोक्रेसी में होने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपको अपनी बात रखने का प्लस अपने साथ अलग-अलग ओपिनियन के लोगों को साथ में लेके चलने का एक अधिकार होता है। अगर आपको ऐसा लगता है कि भाई डेमोक्रेसी में होने का आपको बहुत नुकसान हो रहा है, घाटा हो रहा है, तो आप उन कंट्रीज़ में जाइए जहाँ पे डेमोक्रेसी नहीं है या जहाँ पे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को दबाया जाता है, जैसे कि पाकिस्तान हो गया, सीरिया हो गया, लीबिया हो गया, इराक, ईरान हो गए। इन देशों में इन चीज़ों का बहुत हद तक कमी है और लोगों को इन चीज़ों से डिप्राइव किया जाता है। लेकिन अगर हम यही कहें कि भैया कोई इंसान फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का इस्तेमाल करके कुछ ऐसी चीज़ को एक agenda के तहत फैलाने की कोशिश करने लगे जो कि सही नहीं है, प्लस जो कि गलत तरीके से किसी चीज़ को दिखाने का काम करता है, तो आप क्या कहेंगे? उसको जस्टिफाई करना फिर उस जगह पे बहुत ज़्यादा कठिन हो जाता है। लेकिन ये चीज़ होती है। क्या है, जब आपको किसी को कोई चीज़ डायरेक्टली बतानी हो, मान लीजिए कि आप किसी चीज़ में बिलीव करते हो कि भैया पानी ट्रांसपेरेंट है, लेकिन मुझे आपको ये चीज़ यकीन दिलाने की नहीं है पानी ट्रांसपेरेंट नहीं है, पानी का तो कलर होता है, भले ही मैं गलत कह रहा हूँ, लेकिन अगर मुझे ये चीज़ प्रूव करानी तो मैं क्या करूँगा, मैं कुछ ऐसी न्यूज़ एजेंसीज़ को पकड़ूंगा, कुछ ऐसे इन्फ्लुएंसर्स को पकड़ूंगा, कुछ ऐसे एक्टर्स एक्ट्रेसेस को पकड़ूंगा जिनके की बोलबाला है और लोग जिनकी बात मानते भी हैं और समझते भी हैं। और फिर मैं क्या करूँगा, उन लोगों को कहूँगा कि भैया आप अपने अपने प्लेटफॉर्म्स पे इन चीज़ को कहो कि भैया पानी का कलर होता है and I will give you the money, मैं आपको पे करूँगा इस चीज़ के लिए। और ऐसे में फिर क्या होता है, कई लोग <clears throat> जो इस पूरे षड्यंत्र में आ जाते हैं वो लोग ये काम करते भी। ये चीज़ हमने देखा है किस तरीके से मीडिया कई बार हमें ऐसी न्यूज़ दिखाता है जो कि फेक होती है, लेकिन उसको न्यूज़ दिखाने का पैसा मिलता है तो वो न्यूज़ दिखाता है। ये हमने कई सारे इंस्टेंसेस में देखा है। दूसरी बात, कई बार ऐसा हमने देखा है कि कुछ शोज़ होते हैं जो चल नहीं रहे होते हैं, तो ऐसे में उन शोज़ को चलाने के लिए आपको ज़रूरत पड़ती है पब्लिक अटेंशन की। अब आज के समय में पब्लिक का अटेंशन अच्छे कामों की तरफ बहुत कम जाता है। जाता है तो फिर ऐसा जाता है कि बाबा का ढाबा बन जाता है और फिर उसमें से भी कोई स्कैम निकल के आ जाता है। लेकिन अगर वो नहीं जाता है ध्यान तो वो सिर्फ बुरी बातों की तरफ ध्यान देता है कि भैया उसके घर में क्या हो गया, इसके घर में क्या हो गया। ये एक मेंटालिटी होती है इंसान की, और यही कारण है कि बिग बॉस जैसे शो इतना चले। हालांकि अब वो नहीं चल रहे हैं, लेकिन एक कारण है कि ऐसे शो के डेवलप होने का कारण क्या है, वो यही कारण है कि लोगों को दूसरे घरों में ताका झांकी करने की बहुत बुरी आदत होती है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं amitabh bachchan के बारे में। देखिए, amitabh bachchan खुद तो ये क्वेश्चंस ऑब्वियसली डिज़ाइन नहीं करते होंगे, बट क्योंकि वो वहाँ पर बैठ के उन क्वेश्चंस को पूछ रहे हैं तो देश का एक बहुत बड़ा तबका है जो ये चीज़ मानता है कि भाई ये सवाल जो है ये amitabh bachchan जी पूछ रहे हैं। तो ऐसे में amitabh bachchan अगर कोई सवाल पूछते हैं तो उनको भी ये चीज़ समझनी चाहिए, सोचनी चाहिए कि भाई जो सवाल मैं पूछ रहा हूँ कहीं वो सवाल किसी भी तरीके से लोगों को परेशान तो नहीं करेगा? क्योंकि अभी हमारे देश में जिस तरीके से राजनीति ने करवट बदली है, आप ज़रा समझ के देखिए इस चीज़ को कि अब हमारे देश में हिंदू मुस्लिम होना बंद हो चुका है, क्योंकि अब सबको समझ में आ चुका है कि ये सिर्फ एक गंदी राजनीति का तरीका है। और आज की डेट में जो भी कोई नेता हिंदू मुस्लिम करता हुआ दिखाई देता है, ये चीज़ ऑटोमेटिकली लोगों को समझ में आ जाती है कि भैया ये हमारे हित की बात नहीं कर रहा है, ये सिर्फ राजनीति कर रहा है। लेकिन आज के टाइम में जो सिनेरियो हुआ है उसमें खासतौर पे हाथरस में जो हुआ, उसके बाद से एक जो चीज़ निकल के सामने आई है वो ये कि अब राजनीति अपना परिवेश बदल रही है और अब वो हिंदू मुस्लिम से हटके दलितों की तरफ जा रही है। मतलब अब ये जात पात में अपनी बात को लगाएंगे कि भैया देखो ऊंची जात के लोगों ने ये किया, निचली जात के लोगों ने ये किया, ऐसे करके अब डिवाइड करने की बात करी जाएगी। क्योंकि अंग्रेज़ों ने भारतीयों को जो एक चीज़ दी है विरासत में वो है डिवाइड एंड रूल का फॉर्मूला। अगर अंग्रेज़ों ने ये चीज़ ना दी होती तो शायद हम लोग इतना आपस में लड़ झगड़ भी नहीं रहे होते और ना ही इतनी विचारधारा की लड़ाइयाँ चल रही होती। लेकिन क्योंकि अंग्रेज़ों ने हमको ये फॉर्मूला दे दिया है तो इसीलिए अब सभी लोग जितने भी लीडर्स हैं जिनको कि काबिज रहना है बड़ी कुर्सियों पे, वो ये चीज़ जानते हैं कि अगर हमें इस गद्दी पे राज करना है तो हमें डिवाइड एंड रूल ही खेलना पड़ेगा। अब जब लोगों ने देखा कि भैया हिंदू मुस्लिम पूरी चीज़ खत्म होती जा रही है तो उनने अपना रुख कर लिया है जातिवाद की तरफ, देखो ऊंचली जात निचली जात। अब इसमें लेटेस्ट जो डेवलपमेंट हुआ है वो ये कि भैया amitabh bachchan ने अपने शो में एक सवाल पूछा। उनने पूछा कि 25 दिसंबर 1927 को डॉक्टर बी आर अंबेडकर और उनके अनुयायियों ने किस धर्मग्रंथ की प्रतियां जलाई थी। अब इसका जवाब आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो आप जाके गूगल कर लीजिए, मैं इस बारे में आपके जवाब के बारे में बात नहीं करूंगा। लेकिन इस तरह के सवाल पूछकर जो लोगों के जहन में एक और आग को या चिंगारी को धधकाना कह सकते हैं, जो काम कर सकते हैं ये महानायक हमारे भैया जिनको सो कॉल्ड महानायक कहा जाता है, हालांकि इनको लोग खलनायक भी कह रहे हैं आजकल, तो वो काम बिल्कुल बखूबी किया जा सकता है कि भाई आप याद दिलाओ कि अरे देखो अंबेडकर साहब ने तो इस ग्रंथ की, इस ग्रंथ को जला दिया था और वो तो इस धर्म के खिलाफ थे। इस तरह की बातें फिर होना शुरू हो जाती हैं, क्योंकि जब आप एक सवाल ऐसा छोड़ देते हो ना, उसके बाद जो डेवलपमेंट होना शुरू होता है उस चीज़ को जिस तरीके से लोग मोल्ड करके बात करते हैं वो उसका आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। तो ऐसे में जब आपका शो इतने लोग देखते हैं, हालांकि इस साल नहीं देख रहे पर फिर भी, लेकिन सवाल वही खड़ा हो जाता है ना, मैं बात पूरी करता हूँ, लेकिन फिर भी आपको ऐसा सवाल नहीं पूछना चाहिए। और ऐसे में दूसरी बात जो समझ में आती है वो ये कि आपके शो को लोग नहीं देख रहे हैं, ऐसे में आपको किस चीज़ की ज़रूरत है? जो मैंने शुरुआत में कहा था, आपको ज़रूरत है एक बड़ी कंट्रोवर्सी की, क्योंकि अगर आप एक बड़ी कंट्रोवर्सी को लेकर सामने आते हो और फिर ये दिखा पाते हो कि अरे भैया हमसे गलती हो गई, क्योंकि एक बार पहले ही भाई साहब माफ़ी मांग चुके हैं जब इन्होंने औरंगज़ेब जैसे कत-, कातिल, कातिल इंसान को इनने महाराज सम्राट कहा था और छत्रपति शिवाजी महाराज को मात्र शिवाजी नाम से संबोधित किया था, तो amitabh bachchan ने और सोनी टीवी दोनों ने ही माफ़ी मांगी थी। तो ऐसे में सिर्फ नेगेटिव पब्लिसिटी के लिए, क्योंकि भैया नेगेटिव पब्लिसिटी होगी तो ही तो इनका नाम भी होगा ना, तो ही इनका चैनल का भी काम चलेगा, क्योंकि शो तो कोई देख नहीं रहा है। तो ऐसे में कई सारे लोगों ने अपनी बात भी रखी Twitter पे।
विवेक रंजन अग्निहोत्री लिखते हैं, KBC has been hijacked by commies, innocent kids learn, this is how culture wars are win, it's called coding. जो चीज़ मैंने आपको कही कि लोगों का दिमाग फेरवा दिया जाता है। जेम्स ऑफ बॉलीवुड करके एक Twitter हैंडल है, ये बोलते हैं कि a more relevant question that Shri senior Bachchan could have asked in kaun banega crorepati, with which religious community did Baba Saheb Ambedkar recommend complete population transfer during partition of India. बहुत तगड़ा सवाल है ये कि बाबा साहब अंबेडकर ने कौन सी कम्युनिटी के साथ कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ पॉपुलेशन की बात करी थी। ये आप बिल्कुल गूगल पे जाके सर्च करिए कि पार्टीशन के टाइम पे किसकी बात करी गई थी, आपको जवाब मिल जाएगा। सवाल बहुत तगड़ा है, बहुत वजनदार सवाल है। रा, राधा रमन दास लिखते हैं, साहब पूजा पूजा हम पत्थर की नहीं करते, जिनकी पूजा करते हैं वह पत्थर नहीं, हमारे इष्ट साक्षात भगवान होते हैं। आपने तो जिहादियों की बात दोहरा दी और उनके मंदिर तोड़ने के कृत्यों को भक्तों के भक्ति से भी महान बना दिया। सीधी सी बात है, अगर कोई इंसान किसी एक रिलीजन में भरोसा रखता है, किसी की बात मानता है, तो उसकी बात को इस तरीके से शो करना कि भैया उस फला इंसान ने तो अपने अनुयायियों के साथ मिलकर उस धर्म ग्रंथ को जला दिया था, तो ये चीज़ क्या है ना, ये डिवाइड करने वाली काम करता है। और ऐसे में जो लोग अभी इस चीज़ का फ़ायदा उठाने की सोच रहे हैं कि हम लोग जातिवाद को बढ़ावा दे सकते हैं, उन लोगों को भी उस चीज़ से बहुत हवा मिलती है। प्लस उन लोगों को ये चीज़ समझ में आती है कि हाँ, ये भी एक ऐसे प्लेटफॉर्म हो सकते हैं जहाँ से हम लोग हमारी आइडियोलॉजी को आगे बढ़ाने की एक कैटलाइज़र का काम करवा सकते हैं, मतलब एक पुश का काम करवा सकते हैं। तो आइडिया देने का काम तो खैर यही लोग करते हैं। रोहित शर्मा करके एक अकाउंट है, क्रिकेटर नहीं है, ये लिखते हैं what the hell is going on in KBC, Amitabh Bachchan is really biggest महान नालायक of the millennium, showing terrorist as leader, glorifying rioters, now asking question against Hinduism is exposing the agenda. ये चीज़ सही है, ये लोग ऑलरेडी कई टेरर, कुछ एक लोग हैं जिन्होंने पास्ट में गलत काम किए हैं, उसको टेररिज्म से भी जोड़ के देखा गया है, उनको एक लीडर की तरह दिखाया है। अब आप लोग ये पूछोगे कि भैया ये लोग आखिर ये काम कैसे कर सकते हैं कि भाई इनने बताने से थोड़ा ना कुछ हो जाएगा। देखिए बताने से कुछ नहीं होगा, बट द थिंग इज़ कि जब आप इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे अगर ऐसी बातें करते हो तो दस के दस लोग तो नहीं, लेकिन दस में से कुछ एक लोग तो ये चीज़ मान ही लेते हैं। इसके बाद निखिल लिखते हैं, fresh attack on Hinduism by KBC, first for them youth leaders are <laughs> Kanhaiya Kumar, Jignesh Mevani, Hardik Patel, Umar Khalid. देखिए कन्हैया कुमार और उमर खालिद कई लोगों के भैया बहुत रोल मॉडल भी हैं, लेकिन मैं सिर्फ इतनी बात जानता हूं कि जो इंसान भारत तेरे टुकड़े होंगे ये नारे लगा सकता है, वो कभी भारत का हितैषी तो नहीं हो सकता, वो सिर्फ एक राजनीति खेलने वाला इंसान हो सकता है। वो मेरी नज़र में कभी भी एक बहुत बड़ा या बहुत साफ नेता नहीं हो सकता। आगे लिखते हैं, Furthered communism of Javed Akhtar, Swara Bhaskar, Anurag Kashyap and Ravish. India will back France, पन बस इतना ही पढ़ने लायक है, इसके आगे पढ़ूंगा तो समस्या हो जाएगी। तो इस तरह की कुछ चीज़ें हैं जो पिछले कुछ समय में KBC के द्वारा हमें देखने को मिली हैं। अब ये किसी agenda के तहत हो रहा है या सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव पब्लिसिटी के लिए हो रहा है, ये तो भगवान ही मालिक ही जानता है। लेकिन जो चीज़ें चल रही हैं वो सही कहीं से कहीं तक नहीं है, ये आप और मैं हम दोनों जानते हैं, क्योंकि सवाल वो पूछे जाते हैं जिससे लोगों की जनरल नॉलेज बढ़े। आप लीडर बता रहे हो कन्हैया कुमार और उमर खालिद जैसे लोगों को। उमर खालिद अभी हाल ही में Delhi में जो कांड हुआ है ना, उस चक्कर में भी कुछ हवा की रोटियां हैं, जेल की रोटियां खाने में मजबूर हुए हैं। तो इस तरह से आपको ये चीज़ समझनी चाहिए कि आप जो सवाल पूछ रहे हो वो लोगों के दिमाग में किस तरह की कौतूहल को जन्म देगा, क्योंकि कई सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कि लोगों को, लोगों के अंदर एक क्यूरियोसिटी को जगा देते हैं और फिर उस चीज़ को जानने के चक्कर में लोग उसकी पूरे बैकग्राउंड को पढ़ते हैं, जो कि गलत चीज़ होती है। पढ़ना गलत बात नहीं है, लेकिन अगर आप किसी एक आइडियोलॉजी को इंस्पायर करना चाहते हो तो आप इस तरीके से कर सकते हो, लोगों को, लोगों को क्यूरियस करो उस चीज़ के बारे में जानने को लेकर, और फिर जो चीज़ें सामने आती हैं वो कई बार बहुत गलत भी हो जाती हैं, और फिर उस चीज़ को बचाना या यूँ कहूँ उस चीज़ को ओवरकम करना उतना ही ज़्यादा कठिन हो जाता है। लेकिन बात वही है ना कि आज के टाइम में एजेंडाज इतने चल रहे हैं कि लोग आइडेंटिफाई ही नहीं कर पा रहे हैं, डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पा रहे हैं कि क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है। और यही सब बात मेरे साथ भी होती है, कई लोग मेरे पे भी डाउट करते हैं कि भैया तुमको पैसे मिलते हैं क्या? नहीं भाई, मेरे को कोई पैसे वैसे नहीं मिलते, जो चीज़ है वो सामने है, बस बात इतनी है। लेकिन हाँ, ये जो चीज़ें हैं ये अब रुकनी चाहिए, ये कोई गलत है। इस तरह के सवाल पूछ के आप सिर्फ हमारी आने वाली जनरेशन को बरगला रहे हो और कुछ भी नहीं कर रहे। उम्मीद करता हूँ जो बात मैं आपको समझाना चाहता था कि आप लोगों तक पहुँच गई होगी। मेरे इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।